नमस्कार, आप सबका मेरे channel Bindas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। नवरात्रि आने वाले हैं और इस दौरान बहुत सारे लोग व्रत रखते हैं तो घर में ही हम अच्छी अच्छी चीज़ें बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं पेठा। ये मीठा गीला पेठा है जिसको हम बनाकर बड़े आराम से हफ़्ते से दस दिन तक रख सकते हैं और पूरे नवरात्र के व्रत में जब भी हमें कुछ मीठा खाने का मन हो तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नवरात्र में पेठा मुख्य रूप से खाया जाता है तो इसलिए हम बहुत अच्छी मिठाई घर में और आप देखेंगे कितने आराम से हम बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। ये देखिए बिल्कुल बाज़ार जैसा पेठा बनकर तैयार हुआ है। इसके लिए सबसे पहले हमें एक पेठा लेना होगा। ये अलग तरह का थोड़ा पेठा आता है, सब्जी वाले से कहने पर मिल जाता है। जो पेठा होता है वो मुख्यतः इसी तौर पे बनाया जाता है। अब हम इसे लेंगे और इसे अच्छी तरह धोकर पोंछ लिया है मैंने। अब इसके मैंने दो दो तीन तीन इंच के ब्लॉक्स जो हैं वो निकाल लिए हैं सर्कल में। आज मैं आपको पेठा निकालने का एक नया तरीका बताऊंगी जिससे हमें ना इसे छीलना पड़ेगा और ना ही कुछ और। ये मैंने एक पाइप का टुकड़ा लिया है, घर में मिल जाता है आराम से। बस इस तरह से इसमें छेद करते जाइए और हमारे बहुत अच्छा पेठा जो है वो रोल निकल कर तैयार है। वैसे ये बहुत अच्छे पेठा रोल बनकर तैयार हुए हैं, लेकिन मैंने इसके बहुत छोटे छोटे पीस कर लिए हैं ताकि ये खाने में थोड़े सही से रहे। बस हमें इससे ना तो बीज निकालने का झंझट और ना ही छीलने का, फटाफट से हमारे पेठे के पीस निकल के आ जाएंगे। ये देखिए इस तरह से सारे पेठे हम आराम से निकाल लेंगे। एकदम गोल रोल की तरह जितना बाज़ार में मिलता है वैसे ही पेठे हमें इससे सारे मिल गए। अब हम एक एक पेठे के अंदर कांटे से अच्छी तरह से इसको पोक कर लेंगे। इस तरह से इसके अंदर चाशनी जो है वो अंदर तक जाएगी और ये बहुत टेस्टी बनकर तैयार होंगे। ना तो हमें इसमें ज़्यादा मेहनत करनी है ना ही ज़्यादा बर्तन। सिर्फ एक पतीले के अंदर ही हम बहुत अच्छे पेठे बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें अच्छी तरह इन्हें कांटे से पोक करना है। अब हम इन्हें एक पतीले में डाल देंगे और अच्छी तरह धोने के बाद साफ़ पानी भर देंगे और एक चम्मच के लगभग इसमें चूना डाल देंगे। चूना पान की दुकान पर आराम से मिल जाता है। मेरी बेटी ने कहा कि मुझे छोटे छोटे पीस चाहिए, तो मैंने ये बड़े बड़े जो रोल थे इन सबको छोटे छोटे पीस में डिवाइड कर दिया। वैसे तो अच्छा ही है, थोड़ा सा खाने में ठीक रहता है। इस तरह से आप चाहें तो पेठे के रोल भी बना सकते हैं और इनके छोटे पीस भी काट सकते हैं। बस अब हमें इसे ढककर उठाकर रख देना है। हम इसे 12 से 14 घंटे तक के लिए आराम से ढककर रख देंगे। इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है। 12 घंटे बाद हमारा पेठा तैयार है। अब हमें इसे अच्छी तरह से साफ़ पानी से धोना है ताकि इसमें जितना भी चूना है वो वो निकल जाएगा। ये देखिए बिल्कुल पेठा साफ़ हो गया है। अब हम इसे गैस पर उबलने के लिए रख देंगे और 10 मिनट तक हम इसे हाई फ्लेम के ऊपर अच्छी तरह से उबालना है। इसकी पहचान ये होगी कि ये एकदम से ट्रांसपेरेंट होने लगेगा उबलने के बाद।
बस अब हम इसे किसी स्ट्रेनर की हेल्प से स्ट्रेन कर लेंगे। पेठा बनाना बहुत आसान होता है और इसको हम कई दिन तक, आप चाहें तो पंद्रह दिन तक भी इसको फ्रिज में रखकर खा सकते हैं। बाकी पंद्रह दिन चलने वाली चीज़ ये होती नहीं है क्योंकि सबको बहुत पसंद आती है। ये लगभग 400 ग्राम के लगभग पेठा है तो मैंने इसमें 400 ग्राम ही चीनी डाली है। इसमें हमें चीनी थोड़ी ज़्यादा डालनी है क्योंकि इसकी चाशनी में हमें पेठे को डुबो कर रखना है। अब हम इसके अंदर डेढ़ कप के लगभग पानी ऐड कर देंगे और इसे वापस से गैस पर रख देंगे। हमें इसे बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होने तक उबालना है, लेकिन हमें चाशनी को बहुत गाढ़ा नहीं करना है। चाशनी चिपचिपी नहीं होनी चाहिए, बस अच्छी तरह से बॉयल हो जाए। पाँच से सात मिनट के अंदर ही हमारी चाशनी बिल्कुल बॉयल हो जाएगी और ये देखिए ट्रांसपेरेंट हो गया पेठा, यानी हमारा पेठा बनकर तैयार है। मैंने थोड़ा अच्छे से कलर के लिए इसके अंदर हल्का सा येलो फ़ूड कलर डाला है, लेकिन ये पूरी तरह ऑप्शनल है। अगर आप घर में बना रहे हैं तो इसमें डालने कलर डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट जूसी पेठा बनकर तैयार है। इसको हम रखकर बहुत दिन तक खा सकते हैं। अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। व्रत में खाने के लिए एक बहुत अच्छी मिठाई है। सारा दिन व्रत रखना होता है, उसके बाद जब हम खाना खाते हैं तो कुछ मीठा खाने का मन करता है और व्रत में खाना बनाने में भी आलस आता है, तो आप इस पेठे को पहले से ही बनाकर रख सकते हैं और जितने दिन नवरात्रि के व्रत चलेंगे उतने दिन आप इसका आनंद उठा सकते हैं। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ हो।